असलाम वालेकुम कैसे है आप सब लोग उमीद है आप सभी लोग खैरियत से होंगे आप सभी का हमारे यूटुब चैनल पे स्वागत है तो आज हम पूरी और आलो की सबजी की रेसिपी आपके साथ शेयर करेंगे जो बिल्कु धाबा स्टाइल बनेगी तो चलिए देखते ह है यह हमारी माश की दाले यह हमने रात में भीगो दी थी यह 200 ग्राम हमारी माश की दाले इसका हम एक अच्छा सा पेस्ट तयार करेंगे इसमें हरी मिर्च डालेंगे यह हमारी तीन हरी मिर्च है यह हमारे 1.5 इंच का टुकला अधरका है यह हम डालेंगे और इसको हम पानी के डाल कर पीस्ट बनाया है यह पूरी का दो तयार करेंगे 500 गिराम आटा है यह इसमें हम 100 गिराम सूजी एड कर रहे हैं यह हमारे एक टेबल स्पून तेल है वो डालेंगे यह आटा नॉर्मल है जिससे आप रोटी बनाती है कर दो आट एक टी स्पूनेम रहे हैं आफ टी स्पून धन्यका फावडर हुआप टी स्पूं संव का पाउदगा आफ टी स्पून जीरे का पाउडर हाफ टी स्पून लाल मिर्श का पाउड़ को अभी मिसatyसme बलादेंगे अब दाल बन मिला देंगे यह उन्हें पेस्ट तयार किया था अब यह अच्छे से मिलाईएगा पानी पर यूज़ बिल्कुल नहीं करियेगा आपको जरूरत लगे तभी पानी डालएगा देखिए हमारी दाल और आठा दोन अच्छे से मिक्स हो गया है अब हम इसमें पानी डालेंगा पानी बिल्कुर थोड़ा थोड़ा करके डालना है क्योंकि हमें डो कूड़ी वाला तयार करना है तो थोड़ा टाइप हमें डो को बनाना होगा देखिए हमारा डो तयार होगे एक कटोरी से कम पानी हमारा लगाई है अब हम इसमें थोड़ा ऑल डाल के इसको रख देंगे रेस्ट करने के लिए तक यह रेस्ट कर रहा है हम अपनी सबजी के तयारी करते हैं तो देखिए यह हमारे आलू की सबजी का सामार है यह हमारे पांसो ग्राम आलू है इसको हमने बॉइल करके आहास से इस तरह से तोड़ लिया है यह दो हरी मिर्च है यह एक टीश्पून कसूरी मेथी है यह हमारे बॉइल चने हमने इसको रात में बिगो के रख दिया था और नमक डाल के हमने इसको बॉइल कर लिया और इसको पानी से निकाल लिया है यह हम पानी ना आलू की गिरेवी में यूज करेंगे यह हमारे दो चोटे साइज की प्याज है हमने इसको चोटा-चोटा सा काट लिया है यह हमारा जीरा है एक टीश्पून एक डाल चीनी का टुकडा है एक काली लाइची है दो तेस पक्ते यह बगार में जाएगा यह गार्निशिंग में हरा धनिया डालेंगे यह हमारे कुछ चुखे मसाले है दो टीश्पून लाइच मिर्च का पाउडर है एक टीश्पून सौफ का पाउडर है यह आफ टीश्पून काली मिर्च है हाफ टीश्पून हल्दी है एक टीश्पून जीरा के पाउडर है एक टीश्पून आम चूल पाउडर है दो टीश किसी धन्या है एक टीस्पून ना माखरी देखिए हमारा ओल है रिफाइड ओल है इसमें अब हम इसमें यह जीडा और तेज़ पश्टा दालेंगे हिंग दालेंगे क्यास दालेंगे कि अबरी पीछ नहीं करना है इसको हमको गोल्डन द्राव नहीं करना है कि अबर्स पर्स्पारेंट हो जाए अबस तक हम इसको ठीर जाई गोगी फिर मगने सावे मसाले एक कर देए मत्तिए हमें अमसाले इसमें सावे मसाले ने तरह करतेंगे करेंगे हमारे टमाटा है तीन टमाटा है जो हम आपको दिखाना गोल गए इसका हमने एक पेस्ट तयार कर लिया है वोडिया मैट करेंगे अब हम इसको सब तक बूनेंगे जब तक हमारा ओयल भी है सेपरेट माट होगे मकाले देखें हमारा ओयल सेपरेट हो गया है अब हम इसमें यह चने आइच करेंगे कि आप स्वागे, वाइला भूसारी अजाए करेंगे यह हमारा जो पानी में हमने चने ब्राइज रख लिया था इसको जादेंगे आप अपने मिसाब से पानी ब्राइजी को किसनी पानी चाहिए है गिरेगी इसकी अब इसमे पानी ओर बाएगा अगा सुदी में कीई नहीं एक पानी हमें और दाला है आशने आशने तक्रिबान दस मिनट पकाएंगे तक्रिबान दस मिनट पकाएंगे अधिवी गयस पे जो पले पीस हो आनुके उसको इसे तरह चम्मत से दबा दबा के आप तोर दीजेगा तो आपकी गिरेवी और बहुत टेस्ट में भी बल जाएगी और ठीक हो जाएगी अब आप इस टेश्पन नमक को भी टेस्ट कर सकते हैं कि आपका नमक काम हो तो आप डाल दीजेगे देखिए दस मिनट हो है मैं सबसी को पकते होगे देखिए गाली हो गई है और अब गैस की क्लेम को आफ कर देंगे इसमें धन्या डालेंगे चल्या रंप अपनी पूरी बनाते हैं देखिए जो नार्मल आप पूरी बनाते हैं उससे थोड़ा साथ पेड़ा दवा रचना होगा आपको देखिए इसकी तिकनस इतनी है इसको बहुत जादा पतला नहीं करेंगे सारी पुरिया बालें मुँ बनाते हैं इसी तरल से हम साडी बाग करेंगे तो दिखिए, मेरी आवे तुभी की सबजी तयार हो गई है, यह बहुत टेस्टी बनती है तो इसको ज़रूर बना के नजुआई कीजेगा, और हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताईएगा और अपनी फैमिली में शेयर कीजेगा, हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा, हमें लाइक कीजेगा, सपोर्ट कीजेगा, अल्दा हाफिस